भले ही योगी सरकार ने अक्टूबर 2018 तक प्रदेश को खुले में शौच मुक्त करने का दावा किया हो, मगर संगम नगरी इलाहाबाद में हकीकत कुछ और ही बयां कर रही है। प्रयाग स्टेशन से सटे संजय नगर का सुलभ कॉम्प्लेक्स अपनी बदहाली के आंसू बहा रहा है। इस सुलभ कॉम्प्लेक्स का आलम यह है कि यहाँ सिर्फ गंदगी का ही अंबार लगा हुआ है और भारी बारिश के पानी के कारण ये कॉम्प्लेक्स तालाब में तब्दील हो चुका है। स्थानीय लोगों की माने तो शौचालय का आश्वासन दिया गया है, मगर उन्हें बदहाल सुलभ कॉम्प्लेक्स का इस्तेमाल करना पड़ता है।
बदहाल यहाँ पे शौचालय बना तो नाम का है, कोई वहाँ जाने के लिए तैयार नहीं है। और सरकार ने इशू किया है कि घर घर शौचालय होना चाहिए, पर यहाँ पे कोई नहीं, शौचालय की कोई व्यवस्था नहीं। माँ बहनें भाई सब जाते हैं लाइन पे लेटरिन करने और लाइन वाले आते हैं तो उनको मारते भी हैं। सब खुले में जाते हैं, ऐसा कुछ नहीं है।
हैं कि ये सुलभ एकदम सही बनना चाहिए। जितनी दरवाजे वरवाजे सब सही होना चाहिए। जितनी बहन बेटियाँ सब हमारी ऊपर जाती हैं। जल भराव पूरा है, नहीं कोई मदद नहीं है।
दरअसल कुछ दिन पहले ही इलाहाबाद महानगर को खुले में शौच से मुक्त घोषित किया गया था। इस अवसर पर नगर आयुक्त ऋतु सुहास ने दावा किया था कि राजधानी में भी खुले में शौच से मुक्त नहीं हो पाया है और इलाहाबाद ने पहला स्थान हासिल किया।
एक बहुत हर्ष का विषय कि इलाहाबाद फर्स्ट राउंड में ही सिलेक्ट हो गया। अन्य शहर जो हैं वो एक या दो राउंड पे फेल होने के बाद क्लियर कर पाए हैं। यहाँ तक कि मैं मुझे मैं कहना नहीं चाहूँगी, लेकिन राजधानी भी अभी तक ओडीएफ डिक्लेयर्ड।
बहरहाल इस सुलभ कॉम्प्लेक्स की बदहाल स्थिति इलाहाबाद के खुले में शौच से मुक्त अभियान पर बहुत बड़ा सवाल खड़ा कर रही है। जब इलाहाबाद में खुले में शौच से मुक्त हो गया है तो शौचालय की ऐसी हालत अभी तक क्यों है? इलाहाबाद से सैयद रजा की रिपोर्ट।